आज मैं आपके लिए बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ। अगर आप इन टिप्स एंड ट्रिक्स को यूज़ करेंगे तो आपके समय की भी बचत होगी और आपका काम भी आसान हो जाएगा।
Hello everyone, welcome back to my channel. तो ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपके बहुत काम आने वाले हैं, तो चलिए देर नहीं करते और वीडियो शुरू करते हैं।
तो ये है हमारी पहली टिप। तो अगर आप इस तरीके के बॉक्स में या कोई भी बॉक्स में आप फॉइल पेपर फिट करेंगे तो वो ठीक से फिट नहीं होता। अगर आप इस तरीके से फिट करेंगे तो वो ठीक से फिट नहीं होता। तो उसकी मैं आपको ट्रिक बताऊंगी कि किस तरीके से फिट करना है। तो बॉक्स को इस तरीके से उल्टा रख दें और फॉइल पेपर को इस तरीके से शेप बना दें। तो जो बॉक्स की शेप है ना, उसमें फॉइल पेपर की शेप बन जाएगी और उसके बाद आप इसको आसानी से फिट कर सकते हैं। तो पहले तो आप इसको अच्छे से शेप बना दें। तो देखिए हमारे फॉइल पेपर के अच्छे शेप बन गए है। फॉइल पेपर को हम निकाल लेंगे और बॉक्स में अंदर की तरफ हम फिट कर देंगे। तो ये देखिए बड़े आसानी से फिट हो जाता है और इतने फिनिशिंग से फिट हो जाता है। तो जब भी आपको कोई बॉक्स में फॉइल पेपर लगाना है तो आप इस तरीके से लगा सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से फिट हो गया ना, और एकदम फिनिशिंग से भी फिट हुआ है। तो है ना कितने काम की टिप। अब चलते हैं दूसरी टिप की तरफ। तो ये मैंने तरबूज को इस स्लाइस में कट कर लिया है। अगर आपको बच्चों को तरबूज देना है तो हमें किस तरीके से कट करना है, तो ये मैंने पहले स्लाइस में कट कर लिया है और इसमें हम टूथपिक घुसा देंगे। तो साइड साइड से हम टूथपिक घुसा देंगे। तो आप ध्यान से देखिए कि हमें किस तरीके से टूथपिक लगानी है। तो ये देखिए कुछ कुछ दूरी पे आप इस तरीके से टूथपिक लगा दें और इसके बाद जब टूथपिक सारी लग जाएंगे तो हम इसको कट करेंगे। तो इस तरीके से कट करने से बच्चों के हाथ गंदे भी नहीं होते और उनको खाने में भी बहुत मज़ा आता है। तो चारों तरफ हम अच्छे से घुसा लेंगे टूथपिक को। ये देखिए टूथपिक बड़े आसानी से घुस जाती हैं, या आपके पास कोई भी स्टिक है तो वो भी आप डाल सकते हैं, इस तरीके से लगा सकते हैं। तो मेरे पास टूथपिक थी इसलिए मैंने टूथपिक लगा दिया। तो सारे में टूथपिक लग गई हैं। अब हम इसको कट करेंगे। तो कट करने के लिए हम जो दो टूथपिक हैं उनके बीच में से हम इस तरीके से कट कर लेंगे। ये देखिए ये बड़े आसानी से कट हो जाता है। तो हम इस तरीके से कट करके बच्चों को दे सकते हैं। अगर आपको गेस्ट आ रहे हैं, गेस्ट को सर्व करना है तब भी आप उनको सर्व कर सकते हैं। तो देखिए मैंने सारी स्लाइस कट कर ली है और इस तरीके से थोड़ा सा हटा के हम रख देंगे। और इसके बाद आप इसको गेस्ट को भी सर्व कर सकते हैं, बच्चों को भी कर सकते हैं। तो है ना अच्छी ट्रिक, आप इसको ज़रूर यूज़ करें। अब चलते हैं अगले टिप की तरफ।
तो आज मैं आपको बताऊँगी कि जब भी आपके चावल बच जाते हैं तो उनको कैसे यूज़ करें। तो कभी-कभी लोग फेंक देते हैं, दूसरे दिन जैसे रात के चावल बच जाते हैं तो दूसरे दिन वो यूज़ नहीं करते। तो अगर आप इस तरीके से यूज़ करेंगे तो बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएंगे। तो ये मेरे रात के बचे हुए चावल हैं और इसके बाद मैंने कुछ सब्जियां ले ली हैं। तो मैंने बहुत सारी सब्जियां ली हैं, जो भी सब्जियां आपके पास अवेलेबल हैं तो वो आप ले सकते हैं। तो जैसे मैंने गाजर, पत्ता गोभी और फूल गोभी, मटर, कैप्सिकम और ये हरा प्याज ये लिया है। अगर आपके पास कॉर्न है तो वो भी ले सकते हैं, ब्रोकली है तो वो भी ले सकते हैं। और इसके बाद मैंने लिया है सोयाबीन बड़ी। इनको मैंने भिगो के रख दिया था और थोड़ा सा उबाल लिया है। अगर आपको उबालना नहीं है तो बस आप भिगो के रख दें। तो ये बहुत हेल्दी रेसिपी बनने वाली है क्योंकि मैंने इतनी सारी सब्जियां यूज़ की हैं। तो एक कढ़ाई ले लिया है, उसमें ऑयल डाल दिया है। इसके बाद हमने इसमें जीरा डाल दिया है, थोड़ा सा हम इसमें सौंफ डालेंगे और इसके बाद हम इसमें राई डालेंगे। आप चाहें तो अगर आपके पास राई नहीं है तो आप इसमें सरसों भी डाल सकते हैं। अब इसको हम चटकने देंगे। जब ये अच्छे से चटकने लगे तब हम इसमें प्याज डालेंगे। तो जो हरा प्याज था ना उसके सामने का मैंने पार्ट कट कर लिया, जो वाइट पार्ट होता है ना प्याज, वो हमने कट कर लिया, वो डाल दिया। इसके बाद हरी मिर्च डाल दिया। अब इसके बाद हम एक एक करके सारी सब्जियां इसमें डाल देंगे। तो सारी सब्जियां आप इसमें ऐड कर दें। तो अगर आपको हेल्दी खाने का मन कर रहा है तो आप इस तरीके से हेल्दी रेसिपी बना सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें सोया बड़ी भी डाल देंगे। तो इसको बीच-बीच में आप चलाते रहें या लगातार आप इसको चलाते रहें। अभी हमें कुछ मसाले भी नहीं डालना और नमक भी नहीं डालना। नमक डालने से ये है कि सब्जियां पानी छोड़ देंगी, इसलिए अभी हमें ऐसे ही चलाते रहना है जिससे कि सब्जियां थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएं। उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं। अगर आपके रात में थोड़े से चावल बच गए हैं तो उसमें बहुत सारी सब्जियां आप यूज़ करके आप उसको ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। और अगर आपको लंच में बनाना है तो लंच में भी बना सकते हैं। आप इसको दही के साथ खाएं या जिससे मर्जी जो भी चटनी के साथ खाना चाहें खा सकते हैं, या आप ऐसे भी खाएंगे ना तब भी ये बहुत टेस्टी लगता है। तो अब हमारी सब्जियां सॉफ्ट हो गई हैं। अब मसाले डालेंगे। तो मैंने एक चम्मच बिरयानी मसाला डाला है और इसमें लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और इसके बाद हम धनिया पाउडर डालेंगे। और अब हमने नमक डाल दिया है। और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डालेंगे और इनको हम मिक्स कर लेंगे। तो अब बिरयानी मसाला ज़रूर डालें, उससे हमारी जो चावल है ना उसका टेस्ट बहुत अच्छा आने लगता है।
और इसको लगातार एक मिनट के लिए चलाते रहें और जिससे कि जो हमारे मसाले हैं ना वो थोड़े भुन जाएँ। और एक मिनट बाद हम इसमें चावल डालेंगे। तो बस हमारे मसाले भुन गए हैं, अब हम इसमें चावल ऐड करेंगे। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और ध्यान रहे कि फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लें स्लो फ्लेम पर और इसके बाद हम इसमें धनिया पत्ती डालेंगे। तो बस हमारे फ्राइड राइस तैयार हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आपके राइस बच जाते हैं तो आप हेल्दी तरीके से उनको फ्राई कर सकते हैं। तो आप इनको चटनी, दही के साथ खा सकते हैं, धनिया पुदीने की चटनी या कोई भी चटनी जो आपको पसंद है उसके साथ खा सकते हैं और दही के साथ भी आप इनको खा सकते हैं। तो अब हमारे चावल अच्छे से मिक्स भी हो गए हैं। अब हम इसमें धनिया पत्ती डालेंगे। तो धनिया डाल के और उसके बाद भी आप इसको मिक्स कर दें और इसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो इसमें बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। अगर आपको रात को बनानी है इस तरीके से राइस तो आप दोपहर में ही इनको बना के रख दें जिससे कि ये ठंडे हो जाएं। तो प्लेन राइस बना के रख दें और जब ठंडे हो जाएंगे तो आप रात को इनको फ्राइड कर दें। तो देखिए हमारे सब्जियों वाले राइस बिल्कुल बन के तैयार है। अब हम इनको सर्व करेंगे। तो कितने अच्छे दिख रहे हैं ना, उतनी टेस्टी भी है और उतनी अच्छी इसमें खुशबू भी आ रही है।
फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ऐसी और वीडियो देखनी है तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। वहाँ मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ डाली हुई हैं यूनिक और बहुत सारे tips and tricks डाले हैं। तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और वहीं दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, तो उसको भी आप प्रेस कर दें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.